तो ये देखिए आज हमने 29 अक्टूबर को तोड़ा है अपने चछत से बहुत सारे तरोई, लॉकी और मूली और जो मूली हमने हार्वेस्ट किया है वो टोटली हमारा और गैनिक है सारी सबजिय वैसे और मगर जो मूली है वो हमने फर्स टाइम हार्वेस्ट किया है और तो देखिए आज हम अपनी मूली जो है जो कि हमने एक्सपेरिमेंटल वर्स जो हमने दुकान से मूली की सीट खरीद के लाई थी वह हमने ऐसी मोसंबी के गमले में डाल दिया था और हमारी जो मूली है वह बहुत अच्छे से तियार होगी और तनु तम रेड़ी अपनी हुआ और वीडियो बनाये जा रहे हैं और यह देखिए यह हमारी हो रही है मूली की पहली हर्वेस्टिंग और तनु इतना जादा एक्साइटेड है कि उसने छोटी सी मूली तोड़ दी तो देखिए मूली हमारी जो है यूँ हमने एक्सपेरिमेंटल बीज डाल दिया था मूली को सोक तो बहुत अच्छे से महिना में आपकी मूली तीयार हो जाएगे वह बहुत अच्छी मूली की साइस और सारा हमारा और और ऑर इकली है बस आपको धूप अच्छे से और वौतरिंग और बीच बीच में नीम स्प्रे करते желए क्योंकि मूली जो पत्ते हैं इसम हमें सलाद में यूज कर लिया और उसके सांथ देखे तनु अब तोड रहा है पोई साग जो की मालाबार स्पीनेच बोला जाता है तो अभी मैंने मालाबार स्पीनेच की हमको जोहत नहीं है क्योंकि अभी मेरे फ्रीज में बहुत सारे साग भी बचे हुए मगर तनु को क्यो बहुत जादा एक्साइटेड है क्योंकि हमारी फर्स्ट जो है मूली तूटी और उसकी साइज बहुत अच्छी अच्छी है तो इसको हम ना सब्जी नहीं बनाएंगे उसकी लीफ को हम सब्जी बना लेंगे पालक में डालें या फिर किसी दूसरे साग में डालेंगे और तो मूली है क्योंकि और गैनिक है तो इसको कच्छा खाने से हमको स्वाद पता लगाएंगे कि हम इसकी स्वाद कैसी है तो हम इसका जो उप्योग है वह सलाद में ही करने वाले हैं मूली जो एक ऐसी सबजी जो चाहों में भी हो जाती है मगर इसको प्रॉपर धूप और पानी देते रहेंगे तो बहुत अच्छे से बहुत ताजी ताजी मूली आप यूँ अपने गमले में छत्ते बड़ी ही आसानी से लगा सकते हैं साब में फ्रेंड्स हमारी जो है यह स्पंजगाड यह भी पहली है तो हम एक तोड़े से कुछिन में किसी भी सबजी में इसे डाल दूंगी और यह देखिए यह एक छोटे से टब में लगा हुआ है तो इसकी भी बहुत सारी मगर अब जो है बेबी जो है ना है और क्योंकि तनु को कैची अभी इस्तेमाल करने अच्छे से नहीं आता है तो इससे थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है तो मैं इससे समझा रहे हूं कि इसको गोल-गोल घुमाईए तनु हमेसा ही जो है ना कैची प्रॉपरली यूज नहीं कर पाता हूँ इतना पेपर इन की सबजी बहुत अच्छी लगती है और इधर इसी टब में हमने मालाबार स्पीनेच स्पंजगर्ड और साथ में हमने एक लौकी का एक पौधा भी लगाया हुआ है और लौकी जो है और देखिए हमारा लौकी है तनु क्या बोलना चाहते है आप देखिए कितना फ्रेस ल लौकी की बच्ची भी लगे है और हम लौकी तोड़ रहे हैं ताकि जो है वह सेकेंड वाला जो बच्चा क्योंकि मैंने टब में लगाया हुआ तो दूसरे लौकी को भी जगह मिल जाए और बड़े होने का और इसलिए हमने इसकी जो है बज का बनाके खालेंगे इसकी या चलते हम अपनी गोल वाली लौक की तोड़े निकले याने की बॉटल गार्ड और इसमें भी तीन चर फल लगे और अगर आपने अपनी आर्लियर वीडियो देखे होगे तो तो आपको पता होगा कि हमने अल्रडी पहले से ही इसमें से दो तीन बॉटल गार्ड उठा चुक कर देखे और यह देखें फ्रेंट इसमें से हमने बॉटल गार्ड टोल लिया है राउंड वाली और बहुत अच्छ बहुत बड़ा साइस का तो अल्रडी हम इसको खा चुके पहले और जो यह बॉटल कर जो होता है इसका जो बहुत मीठा सब्जी बनता है तो हम जितनी जा रंच सब्जी तोड़ा है ना अब खतम होने वाल है तो फ्रेंट्स देखे ना आप कितनी अच्छी अच्छी सबजिया जो है अपने घर में लगा सकते है और फ्रेस फ्रेस अब जिया खा सकते हैं तो मिलते हैं कि नेक्स वीडियो में नेक्स टोपिक साथ तब तक थेंक्यू बाइ